हेलो दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ कटहल की बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट और टेस्टी सी सब्ज़ी, जिसे आपने एक बार बना लिया ना, यकीन मानिएगा हर बार आप ऐसे ही बनाना पसंद करेंगे। बहुत ही सिंपल मसालों से आज मैंने बनाया है, लेकिन टेस्ट ऐसा कि हमेशा आपको याद रहेगा। तो देखिए, सबसे पहले मैंने एक कढ़ाई ले ली है, उसमें दो बड़े चम्मच तेल रख लिया है और यहाँ दोस्तों मैंने 500 ग्राम कटहल ले ली थी। थोड़ा सा पानी रख के कुकर में मैंने नमक डाल के एक सीटी लगा ली है ताकि ये सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट अच्छे से पक जाए। उसके बाद हमें इसको तेल में तलना है। ऐसा करने से क्या हो जाएगा कि जो हमारी कटहल है वो एकदम सॉफ्ट हो जाएगी। साथ में अभी आप सोच रहे होंगे जब हमने कुकर में इसमें सीटी लगाई है तो तेल में हम इसे फ्राई क्यों कर रहे हैं, तो दोस्तों इससे ना इसका मॉइस्चर उड़ जाएगा और साथ में इसका टेस्ट भी बहुत ही बढ़िया आएगा। एक बार आप इस तरीके से ज़रूर बना के देखिएगा, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। तो देखिए सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट तो हमने इसमें कुकर में पका लिया है। अब चार से पाँच मिनट हम इस तरह से इसे तेल में फ्राई कर लेंगे ताकि ये बहुत ही अच्छी तरह से सॉफ्ट हो जाए और इसका जो टेस्ट है वो भी इन्हेंस हो जाए। तो यहाँ आप देख सकते हैं चार से पाँच मिनट हो गए हैं। तो इस तरह से कोई चम्मच या स्पैचुला लेके आप उसे दबा के देखेंगे ना तो बहुत ईजिली देखिए चली जा रही है, यानी कि जो हमारी कटहल है ना वो बहुत ही बढ़िया सी पक गई है। तो बस इतना ही हमें इसे तलना है, इससे ज़्यादा हम नहीं तलेंगे, नहीं तो जो कटहल है वो ओवर कुक हो जाएगी। ठीक है, बस अब हमें इनको बाहर निकाल लेना है। तो इससे ना इसका टेस्ट बहुत ही अलग आएगा। एक बार आप मेरे तरीके से ज़रूर बना के देखिएगा, यकीन मानिएगा आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। तो यहाँ दोस्तों आप देख सकते हैं मैंने सारी कटहल को तेल से बाहर निकाल लिया है और जो भी एक्स्ट्रा ऑयल रहेगा ना वो हम कढ़ाई में ही रहने देंगे। अब जो कढ़ाई में तेल था वो ऑलरेडी गर्म था, तो दोस्तों मैं उसमें डाल रही हूँ एक आलू। तो ये दोस्तों बड़े साइज़ का आलू था, मैंने पहले ही इसे उबाल के रख लिया था। अगर आप चाहें ना तो कच्चा आलू भी इस तरह से तल सकते हैं, इसका टेस्ट भी इन्हेंस हो जाएगा, साथ में सब्ज़ी भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगी। एक बार आप इस तरीके से बना के ज़रूर देखिएगा और हाँ, मुझे कमेंट में बताना बिल्कुल मत भूलिएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो यहाँ आप देख सकते हैं जो हमारे आलू थे वो बाहर से कैसे क्रिस्पी हो गए हैं और इनका कलर भी चेंज हो गया है। तो बस इससे ज़्यादा हम इन्हें नहीं तलेंगे, इससे इनका टेस्ट बहुत ज़्यादा इन्हेंस हो जाता है, साथ में जो सब्ज़ी का टेक्सचर है वो भी चेंज हो जाता है। तो चलिए अब तेल से सभी आलू को हम बाहर निकाल लेते हैं। तो दोस्तों आप चाहें ना तो कच्चे आलू को भी तल के इसे बना सकते हैं, उन्हें भी आप इस तरह से पहले तल के साइड में रख लीजिएगा। यहाँ दोस्तों वही कढ़ाई ली थी मैंने, बिल्कुल भी एक्स्ट्रा तेल इसमें नहीं डाला है, जितना तेल बचा हुआ था उसी में मैंने आधी चम्मच जीरा, दो सूखी लाल मिर्च और तीन मीडियम साइज़ प्याज इसमें डाल दिए हैं, जिन्हें मैंने बारीक टुकड़ों में कट कर लिया था। आप देख सकते हैं।
तो दो मिनट के लिए हमें मीडियम फ्लेम पे इसे पहले तल लेना है, क्योंकि प्याज में ज़्यादा पानी होता है। यहाँ दोस्तों दो मिनट हो गए हैं तो अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ दो हरी मिर्च, जिन्हें मैंने इस तरह से कट कर लिया था, और साथ में दो चम्मच लहसुन का पेस्ट। तो दोस्तों लहसुन का पेस्ट से जो सब्ज़ी का टेस्ट आएगा ना, यकीन मानिएगा बहुत बढ़िया आता है। लहसुन इस सब्ज़ी में बहुत बढ़िया सा टेस्ट करता है, इसीलिए ज़्यादा ही डालिएगा, ठीक है। अब इन तीनों को हमें अच्छी तरह से भुनाई करना है, तो दो मिनट तक वापस से इसे भुनते रहेंगे हम जब तक कि इसका कलर चेंज नहीं हो जाता। तो इसका कलर चेंज होता है तब तक दोस्तों अगर आपको मेरा वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आ रहा हो ना, तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और मेरे चैनल यानी कि Renu Recipes चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और ये बिल्कुल फ्री है, यानी कि बिल्कुल भी आपका पैसा नहीं लग रहा है। और यहाँ देखिए बातें करते करते जो हमारे प्याज लहसुन है उनका कलर भी कैसे चेंज हो गया है, है ना। तो अब हम डाल देते हैं इसमें सूखे मसाले। तो सबसे पहले मैं यहाँ ले रही हूँ एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, तीखा थोड़ा सा इसमें ज़्यादा ही जाता है। एक चौथाई चम्मच मैंने ले लिया हल्दी पाउडर और साथ में one and half table spoon धनिया पाउडर, यानी कि एक और आधी चम्मच मैंने धनिया पाउडर ले लिया है। और उसी के साथ मैं ले रही हूँ एक चम्मच नमक, मैंने ये छोटी चम्मच से लिया है क्योंकि कटहल उबालते टाइम भी हमने उसमें नमक डाला था। अब दोस्तों इसमें मैंने थोड़ा सा पानी डाल दिया है और अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। पानी डालने से है जो हमारे मसाले हैं वो जलेंगे नहीं। तो यहाँ आप देख सकते हैं मसालों को और जो लहसुन प्याज को अच्छी तरह से मैंने मिक्स कर लिया था। ढक के हम रख देंगे इसे पाँच मिनट तक। तो यहाँ दोस्तों पाँच मिनट हो गए हैं लो फ्लेम पे पकते हुए और देखिए कैसे तेल सेपरेट हो गया है हमारी ग्रेवी से। तो बस यही इंडिकेशन होता है कि जो हमारी ग्रेवी एकदम परफेक्ट पकी हुई है, बहुत ही बढ़िया सी खुशबू आ रही है दोस्तों। तो इस तरह से आप ग्रेवी पकाएंगे ना तो बहुत जल्दी भी पक जाएगी, साथ में बहुत ही बढ़िया सी भी पकेगी। अब आपको क्या करना है, हमने मिक्सी में जो हमारे प्याज है वो पीसे नहीं थे, तो इस तरह से आप इसे मैश करिएगा। इससे क्या होगा, जो हमारी ग्रेवी है ना वो बहुत ही अच्छे से गाढ़ी हो जाएगी। तो यहाँ मैंने अच्छी तरह से उसे मैश कर लिया था। अब लास्ट में जो उबले हुए आलू जिन्हें हमने तल के रखा था वो हम डाल देंगे। ऑलरेडी हमारी तली हुई कटहल हम इसमें डाल देंगे। ये चीज़ें हमें लास्ट में डालना है, ठीक है। अब मैं यहाँ पे पानी डाल रही हूँ। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे डेढ़ कप पानी डाला है। आप कंसिस्टेंसी अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हैं, जैसे भी आपको खाना पसंद है। बस पानी डाल के एक बार हम अच्छी तरह से इसे मिक्स कर देंगे और बस एक उबाल आने तक इसे ऐसे ही छोड़ देंगे, ठीक है। और जैसे ही एक उबाल आ जाएगा इसमें हम डाल देंगे गरम मसाला। तो दोस्तों हमारे आलू भी अच्छी तरह से पके हुए हैं और जो हमारी कटहल है वो भी बहुत ही बढ़िया सी पकी हुई है। लास्ट में गरम मसाला डालने के बाद हम दो मिनट और इसे पका लेंगे ताकि गरम मसाले की खुशबू हमारी सब्जी में बहुत ही बढ़िया सी फैल जाए और बहुत ही बढ़िया सा टेस्ट करे। तो बस इस तरह से आप देख सकते हैं हमारी सब्जी बनके तैयार है। गैस की फ्लेम दोस्तों हम ऑफ कर देंगे और ये हमारी सब्जी बनके तैयार है। रोटी के साथ आप इंजॉय कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री श्याम।